हेलो फ्रेंड्स, zaika India ka YouTube channel पर आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे हरियाली दम आलू। बहुत ही कम मसालों में और कम मेहनत में टेस्टी आलू की सब्ज़ी बनकर तैयार हो जाएगी। इससे पहले हमने आपके साथ खट्टी मीठी आलू की सब्ज़ी की रेसिपी शेयर की थी, जिसे आपने बहुत पसंद किया। इसलिए आज हम आपके साथ आलू की सब्ज़ी की एक नई और आसान सी रेसिपी लेकर आए हैं। उम्मीद है आपको ये रेसिपी बहुत पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं। आसान फूड रेसिपीज़ के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन दबाना ना भूलें। देखिए, पेस्ट तैयार करने के लिए हमने लिया है हरा धनिया, जिसकी क्वांटिटी डेढ़ कप जितनी है। इसे हमें इसकी डंडी के साथ ही लेना है। और लिए हैं एक कप पुदीने के पत्ते, पंद्रह छोटी हरी मिर्च ली है और दो टेबलस्पून जितनी लहसुन की कलियां ली है। देखिए, अगर आप कम स्पाइसी खाते हैं तो हरी मिर्च की क्वांटिटी थोड़ी कम कर लें। अब हम इन सारे Ingredients को मिक्सी जार में ट्रांसफ़र करके इसमें चार tbsp जितनी दही ऐड कर देंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे एक tsp जीरा और इसका हमें अच्छे से पेस्ट बना लेना है। तो यहाँ पर हमने बॉईल किए हुए आलू लिए हैं। आलू की क्वांटिटी एक किलो है। आलू को बॉईल करके अच्छी तरह छीलने के बाद हमने इस साइज़ के पीसेस में कट कर लिया है। अब इन आलू को हम फ्राई करेंगे। आलू को फ्राई करने के लिए हम पैन में ऐड कर देंगे दो tbsp तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाए तब हम इसमें बॉईल किए हुए आलू डाल देंगे। गैस की फ्लेम को हमने यहाँ पर हाई रखा है। आलू को पहले तेल के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हाई फ्लेम पर हम इनको सिर्फ तीन मिनट के लिए फ्राई करेंगे। आलू को ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे क्योंकि हमने इनको ऑलरेडी बॉईल किया हुआ है। फ्राई करते वक्त हम इसमें ऐड कर देंगे हल्दी पाउडर। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तीन मिनट तक हाई फ्लेम पर फ्राई करने के बाद हम आलू को तेल में से निकाल लेंगे। देखिए, फ्राई करने से क्या होगा कि इस पर एक क्रिस्पी सी कोटिंग आ जाएगी जो आलू के स्वाद को और भी बढ़ा देगी। देखिए, जिस पैन में हमने आलू को फ्राई किया उसी पैन में हम सब्जी बनाएंगे, तो इसलिए हमने इसमें चार tbsp तेल ऐड कर दिया। तेल गर्म होने के बाद हम इसमें एक चौथाई tsp जीरा ऐड कर देंगे और ऐड करेंगे बारीक कटी हुई प्याज। तो यहाँ पर हमने तीन मीडियम साइज़ की प्याज को बारीक काट लिया है। अब हम इस प्याज को तेल में तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये थोड़ी गोल्डन ब्राउन ना हो जाए।
हाई फ्लेम पर हमने प्याज को गोल्डन ब्राउन होने तक अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब इसे ज़्यादा फ्राई नहीं करेंगे। इस स्टेज पर हम इसमें ऐड कर देंगे हमारा तैयार किया हुआ पेस्ट। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और अब हमें गैस की फ्लेम को लो कर देना है। एक चौथाई कप जितना पानी ऐड करेंगे और 10 मिनट के लिए लो फ्लेम पर हम इसे पका लेंगे। इसे पकते हुए 10 मिनट हो चुकी है और पकने के दौरान हमने इसे दो से तीन बार चेक किया था। अब हम इसमें हाफ़ टी स्पून काली मिर्च पाउडर ऐड करेंगे और ऐड करेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो यहाँ पर हमने डेढ़ टीस्पून जितना नमक ऐड कर दिया। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। साथ ही में हम इसमें ऐड कर देंगे बॉईल करके फ्राई किए हुए आलू। आलू को हम ग्रेवी के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और अब हमें आलू को दम करना है। आलू को दम करते वक्त हम इसमें ऐड कर देंगे आधा कप पानी और इसे ढक कर लो फ्लेम पर पाँच मिनट के लिए दम करेंगे। ये देखिए, हमने आलू को पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर अच्छे से दम कर लिया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे एक टीस्पून भुनी हुई कस्तूरी मेथी। साथ ही में ऐड करेंगे एक चौथाई टीस्पून गरम मसाला। मिक्स कर लेंगे और अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी ऐड करेंगे। ग्रेवी का पानी ऐड करने के बाद हम इसे हाई फ्लेम पर सिर्फ दो मिनट के लिए पकाएंगे। ये देखिए, ग्रेवी का पानी ऐड करने के बाद हमने इसे दो मिनट तक हाई फ्लेम पर पका लिया। अब हम गैस की फ्लेम को ऑफ करके इसे सर्व कर लेते हैं। तो खाने के लिए तैयार है हरियाली दम आलू। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें। और हाँ, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरी आपसे हम्बल रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। फिर मिलेंगे Zaika India ka यूट्यूब चैनल पर एक नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।